तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि कैसे आप OKX जो प्लेटफॉर्म है उससे mudrex के अंदर अपने फंड्स को ट्रांसफर कर सकते हैं। अगर आपके फंड्स OKX में फंसे हुए हैं तो आप कैसे वहां से निकाल के mudrex में अपने फंड्स को ला सकते हैं, डिपॉजिट कर सकते हैं। सबसे पहले तो आपको अपना जो OKX platform है वो खोल लेना है। ऐसा कुछ इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। फिर उसके बाद आपको यहाँ पर ये कोने में एसेट्स का ये जो ऑप्शन है ये देखने को मिल जाएगा, इस पे सिंपली क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर ऊपर ये जो फंडिंग का ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पर विड्रॉल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, इस विड्रॉल के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद जो भी आपके फंड्स होंगे वो आपको यहाँ पर दिखने लग जाएंगे, मतलब इसके OKX के अंदर जो भी आपने फंड्स रोक रखे होंगे वो आपको दिखने लग जाएंगे। उसमें से जैसे हम usdt को यहाँ पर विड्रॉल करके mudrex के अंदर डालेंगे तो सिंपली usdt पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर तीन ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। ये जो ऑन चेन वाला ऑप्शन है ना, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है, क्योंकि आप चेन के ऊपर क्रिप्टो को विड्रॉ करने वाले हो बेसिकली। तो इस ऑन चेन के ऑप्शन को आपको क्लिक कर देना है। फिर आपको यहाँ पर एड्रेस डालना होता है, एड्रेस और जो नेटवर्क है वो डालना होता है, जिसके लिए आपको अपनी mudrex ऐप को खोलना पड़ेगा। mudrex एप्लीकेशन ओपन होने के बाद आपको यहाँ पर डिपॉजिट पे सिंपली क्लिक करना होता है, डिपॉजिट, और यहाँ पर डिपॉजिट क्रिप्टो का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, इस पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देना होता है। उसके बाद जब से हम टेथर को ही डिपॉजिट करने जा रहे हैं तो ये usdt tether आ जाता है, इस पे सिंपली क्लिक करना है और जो भी नेटवर्क आप चाहो उसे चूज कर सकते हो, जो भी वहां पर आपके OKX platform के अंदर भी दिखा रहा हो, वर्किंग हो, उसी को आपको चूज कर लेना है। वो वहां पर वर्किंग होना चाहिए, आपको सेम ही नेटवर्क के ऊपर क्रिप्टो को सेंड करना होता है, आपको ये बात पता ही है। तो जैसे हम यहाँ पर TRX ही ले लेते हैं, TRX पे सिंपली क्लिक करना है और उसके बाद ये एड्रेस आ जाता है, इसे कॉपी कर लेना है। उसके बाद आपको अपनी जो OKX platform है उसे खोल लेना है, क्योंकि अगर आपका अकाउंट यहाँ पर ऑन होगा, वर्किंग होगा और आपके फंड्स यहाँ पर हैं तो इस तरीके से आप करोगे। मैं बेसिकली आपको एक ट्यूटोरियल जैसा दिखा रहा हूँ यहाँ पर कैसे कैसे आपको करना होता है। तो यहाँ पर फिर आपको एड्रेस में जाकर अपना जो कोड है, जो आपका एड्रेस निकल के आया है TRC20 वाला, उसको यहाँ पर आपको पेस्ट कर देना है। एड्रेस पेस्ट हो गया। उसके बाद आपको यहाँ पर जो नेटवर्क है वो भी TRC20, बहुत ध्यान से TRC20 select करके सेलेक्ट कर देना है, ठीक है, क्योंकि आप यहाँ पर TRC20 का ही एड्रेस लेके आए थे mudrex से, हमने TRC20 का लिया था। उसके बाद जो भी आपका अमाउंट होगा वो आपको यहाँ पर ले लेना है, जो भी अमाउंट आपका क्लिक करके आपको डाल देना है। यहाँ पर अगर आप सारा ही करना चाहते हो तो मैक्सिमम पे सिंपली क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको सबमिट पे यहाँ पर क्लिक करना पड़ेगा, ठीक है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ वेट करना है, ठीक है। थोड़ी देर वेट करने के बाद थोड़ी ही देर में आपको यहाँ पर mudrex से एडिशनल डिटेल रिक्वायर का इस तरीके से एक SMS आ जाता है। उसके बाद आपको उसके ऊपर क्लिक करना होता है।
उसके बाद नीचे आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर डिटेल्स वगैरह देनी पड़ेंगी। उस पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं TRC20 से हमने usdt वगैरह मंगाए थे, binance से नहीं मंगाए थे। तो इस पर क्लिक करने के बाद आपको ऊपर जाके अदर्स पे यहाँ पर क्लिक कर देना है, सेलेक्ट कर लेना है। ठीक है, इन्वेस्टमेंट पर्पस वगैरह आप डाल सकते हैं, इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए मंगाए थे। एक लेबल डालना पड़ेगा, आप इसमें कुछ भी डाल सकते हैं। उसके बाद आपको वेरीफाई एड्रेस पे क्लिक कर देना है। थोड़ी ही देर में आपको इस तरीके से ट्रैक प्रोसेस का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और थोड़ी देर वेट करने के बाद आपके जो डिपॉजिट हैं वो सक्सेसफुली यहाँ पर mudrex के अंदर आपको शो होने लग जाएंगे। आपके OKX से जो डिपॉजिट करे थे आपने, विड्रॉ करे थे, mudrex के अंदर आपको दिखने लग जाएंगे। तो इस तरीके से आप OKX से mudrex के अंदर अपने फंड्स को ट्रांसफर कर सकते हैं। ध्यान रखना है कि जो आपने नेटवर्क mudrex के अंदर चूज करा होगा, वहां से नेटवर्क चूज करके जो एड्रेस निकाला होगा, OKX के अंदर भी उसी एड्रेस के ऊपर आपको जो है डिपॉजिट करनी है। और वही नेटवर्क, जैसे हमने TRC20 चूज करा था, आपको भी वही नेटवर्क के ऊपर क्रिप्टो अपनी सेंड करनी है। ऐसे आप सेंड कर सकते हैं। आप mudrex के अंदर क्रिप्टो करेंसीज के जो डिपॉजिट्स होते हैं और विड्रॉल्स होते हैं वो स्मूथली यहाँ पर कर सकते हैं और अच्छे तरीके से यहाँ पर काम करते हैं। तो अगर आप mudrex को ट्राई आउट करना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, इस्तेमाल करना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन में पहली लिंक मिल जाएगी। आप लिंक पे क्लिक करके आराम से mudrex को डाउनलोड कर सकते हैं। और ये वाला जो रेफरल कोड है RAKMO500, अगर आप इसको लगा के आपको नए नए अकाउंट में आप पहली बार में 5000 से रुपीज़ से ऊपर के डिपॉजिट करते हैं तो आपको 500 रुपये के Bitcoin बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाते हैं। तो आप अपने 500 रुपये के Bitcoin क्लेम कर सकते हैं mudrex के नए अकाउंट में 5000 से ज़्यादा डिपॉजिट करके और ये Promo code लगा के। बाकी इतना ही था इस वीडियो के अंदर। अगर आपको इस वीडियो से कुछ जानने को मिला तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अपना ध्यान रखिए, मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में।